सभी को स्वागत है आपका neha Educator चैनल में। तो इस वीडियो में हम कवर कर रहे हैं जो आपके पहले जो प्रश्न पूछे जा चुके हैं लाइब्रेरी साइंस से संबंधित। तो आप ये चीज़ ध्यान रखें कि आपको कवर करने हैं जो लाइब्रेरी साइंस से रिलेटेड आपके जो क्वेश्चन है, चाहे आपको कहीं भी किसी भी एग्जाम में पूछे गए हो, मैटर नहीं करता कि वो किस लेवल के हैं क्या है, क्योंकि ये पेपर भी आपका पुराना पेपर है, कोई अभी लेटेस्ट पेपर नहीं है। और साथ ही साथ जैसे इसमें लगभग सारे प्रश्न आपको नहीं है कि आपका एग्जैक्टली सिलेबस के अकॉर्डिंग ही हो, चार से पांच प्रश्न जो थोड़े बहुत अलग हैं तो उनको आप इग्नोर कर सकते हैं। उस चीज़ से आप ये जज ना करें कि आपकी तैयारी ख़राब है, गलत है, अगर चार से पाँच प्रश्न अगर आप इस पेपर के नहीं आते हैं, क्योंकि ये पेपर आपका आरपीएससी का है, तो ये बात आप ज़रूर ध्यान में रखें। आपका उद्देश्य ये होना चाहिए कि मेरे पास प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन, नंबर ऑफ़ क्वेश्चन जो है होने चाहिए, और फिर चाहे आपको कहीं भी किसी भी एग्जाम में आए हो तो आपका सबसे पहला प्रश्न इसमें है। तो डीमोटिवेट बिल्कुल भी किसी प्रश्न को लेकर के ना हो, कोई भी क्वेरी हो किसी क्वेश्चन को लेकर के आप कमेंट बॉक्स से पूछ सकते हैं। इससे पहले जो हमने डेढ़ सौ प्रश्न किए हैं उसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल गया होगा, जो कि आपके काफ़ी ईजी ईजी प्रश्न थे, जबकि आरपीएससी के क्वेश्चन थे। तो इसमें सबसे पहला प्रश्न है, ग्रंथ सूची एक कला एवं विज्ञान भी है, ये कथन किसका है? स्टेटमेंट को लेकर के प्रश्न पहले से आते रहे हैं, तो ये है एस डेल का ये कथन है, इसको आप ध्यान रखें। अगला प्रश्न से पूछा गया है, भारत सरकार द्वारा नियुक्त एडवाइजरी कमेटी फॉर लाइब्रेरीज का चेयरमैन कौन था? ये कमेटी कब की है? उन्नीस सौ सत्तावन वाली कमेटी की बात की जा रही है। यहाँ पर जो चेयरमैन जो पूछा गया है इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? केपी सिन्हा, फोर्थ ऑप्शन इसका राइट आंसर है। तो उन्नीस सौ सत्तावन की जो ये एडवाइजरी कमेटी फॉर लाइब्रेरीज है इसके चेयरमैन कौन थे? केपी सिन्हा। अगला प्रश्न जो है इसमें इस तरह के प्रश्न चार से पाँच पूछे गए हैं, तो केवल आप इससे अलग इन्फॉर्मेशन जो है इस तरह की वो आप ज़रूर लेंगे तो आपको हेल्प मिलेगी। तो इसमें अभिकथन दिया गया है, वर्तमान दशक में विद्वतापूर्ण संचार के चैनल के रूप में ई पत्रिकाओं को स्वीकार कर लिया गया है। इसमें जो आर दिया गया है रीज़न या फिर कारण इसको कहें तो वह है ई प्रकाशनों ने साहित्य में बहुत बड़ी मात्रा का मात्रा का योग किया है, परंतु शोध की गुणवत्ता को भी प्रभावित किया है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें ए और आर दोनों सत्य है, लेकिन ये जो संबंधित एक दूसरे से नहीं है या फिर इसकी व्याख्या था सॉरी व्याख्या जो है नहीं कर पा रहा है आर ए की, तो यहाँ पर हम केवल जो आंसर करेंगे वो क्या होगा आपका, ए और आर दोनों सत्य हैं, लेकिन आर जो है एक ही व्याख्या नहीं करता है। तो इसमें ये कुछ अलग नहीं है, बस आपको एक्स्ट्रा नॉलेज भी यहाँ पर देखने को मिल रही है। अगला प्रश्न जो है आपका यूजर स्टडी के लिए जो डायरेक्ट मेथड्स इनमें से हैं वो कौन-कौन से हैं। ये आपके चार ऑप्शन यहाँ पर आपको दिए गए हैं, चार अलग-अलग। तो इसमें अगर हम बात करें डायरेक्ट मेथड की तो इसमें कौन-कौन से होगा। पहला आपका हो जाएगा रीडिंग हैबिट आपका डायरेक्ट है, यूज़र नीड आपका डायरेक्ट है, तो यहाँ पर पहला और चौथा जहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसमें थर्ड ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, तो ये आपका अभिकथन से लेकर है, तो दो से तीन प्रश्न है, बाकी आपके सभी इजी प्रश्न होंगे। बाकी ये बहुत इजी होते हैं, बस बड़े दिखते हैं आपको। पुरालेख संबंधी सामग्री के संरक्षण और प्रसार के लिए माइक्रोग्राफिक सेवाओं की स्वीकार्यता समाप्त हो चुकी है। फिर तर्क दिया गया है आईसीटी ने लागत प्रभाविता विकल्प प्रस्तुत किए हैं और माइक्रोग्राफिक सेवाओं को पुनर्स्थापित किया है। तो यहाँ पर जो बात की गई है, एक जो पहला आपका अभिकथन है वो सही है, लेकिन दूसरा जो आ, दिया गया है कि पुनर्स्थापित कर दिया गया है, जो कि आपका आंशिक रूप से सत्य है, तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका मेरा राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा क्लाउड कंप्यूटिंग का प्रकार नहीं है? तो आपका data database as a service जो है आपका क्लाउड कंप्यूटिंग का प्रकार नहीं है। National the national convention regularly organised by DELNET is known as, तो आप इसको हिंदी में भी देख सकते हैं। तो ये जो जाना जाता है, जो डेलनेट द्वारा नियमित रूप से आयोजित राष्ट्रीय सम्मेलन है उसको नेकलिन के नाम से जाना जाता है। थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न जो है, INB was first published in, पहली बार जो आईएनबी है भारतीय राष्ट्रीय ग्रंथ सूची कब जो प्रकाशन हुआ था? ये हुआ था अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन में। एमराल्ड फुल टेक्स्ट डेटाबेस का प्रकाशन कहाँ से होता है? यूनाइटेड किंगडम यूके से होता है। Indian National Advisory Board of Libraries was up in 1966 by, तो भारतीय सलाह राष्ट्रीय सलाहकार बोर्ड उन्नीस सौ छियासठ में किसके द्वारा जो है स्थापित किया गया था? तो ये किया गया था शिक्षा मंत्रालय द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। अगला प्रश्न जो है, निम्नलिखित में से किसका नाम पाठकीय शिक्षण गतिविधियों से जुड़ा है? तो पेट्रिसिया डब्ल्यू नैप से जुड़ा हुआ है ये, थर्ड ऑप्शन। अगला प्रश्न है, 2012 से निम्नलिखित में से किसने मुद्रित रूप से अपना प्रकाशन जो है बंद कर दिया? तो ये कर दिया न्यू एनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका ने। अगला प्रश्न है, अभिकथन दिया गया है, अनुक्रमणीकरण तथा क्षारकरण सेवाएं पुस्तकालय विज्ञान के चतुर्थ सूत्र की पूर्ति करती है। तर्क दिया गया है, ये सेवाएं प्राथमिक पत्रिकाओं के स्थानापन्न के रूप में कार्य करती है। तो इसमें जो बात की गई है अनुक्र अनुक्रमणीकरण क्षारकरण सेवाएं की, तो यहाँ पर स्थानापन्न का कार्य नहीं करती है। तो इसमें जो आपका ए जो है सत्य है, परंतु इसका जो कारण दिया गया है वो या फिर तर्क दिया गया है जो कि गलत है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर होगा वो कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन।
अगला प्रश्न दिया गया है तो उसको आप आ, हिंदी में भी देख सकते हैं। अभिकथन है, इंटरनेट के प्रादुर्भाव के कारण प्रौद्योगिकी आधारित युग युग में संदर्भ सेवा की आवश्यकता नहीं है। तर्क है, इंटरनेट के कारण हर व्यक्ति कहीं से भी और किसी भी समय जानकारी प्राप्त कर सकता है। तो इसमें संदर्भ सेवा की आवश्यकता नहीं है, जो कि गलत है। रेफरेंस सर्विस का एक अलग जो है महत्व है और यहाँ पर जो इंटरनेट के कारण जो व्यक्ति कहीं कहीं भी और किसी भी समय जानकारी प्राप्त कर सकता है, तो इसमें जो हम कहेंगे ये थोड़ा सा अलग से सही है, पार्शियली ट्रू। तो इसमें जो इसका राइट आंसर क्या होगा, ए एकदम असत्य है और किंतु आर एक बात करें जो आपका रीजन है वो आपका आंशिक रूप से सत्य है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा आभासी पुस्तकालय नहीं है? फिर डिस्ट्रीब्यूटेड फिजिकल लोकेशंस, तो ये आपका आभासी पुस्तकालय नहीं है, वर्चुअली लाइब्रेरी। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय पुस्तकालयों का उनके स्थापना वर्ष के आधार पर सही क्रम क्या है? ब्रिटिश लाइब्रेरी, पूर्व British museum, library science, library of Congress, तो इनका जो आपको सीक्वेंस है वो आपको बताना है, सही क्रम क्या होगा। तो यहाँ पर मैंने इसका जो है यह लिखा है सत्रह सौ तिरपन। बाकी नेक्स्ट आपका लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस जो है इससे संबंधित डेटा भी आप ध्यान रखें। जैसे कंस्ट्रक्शन जो है इसका 1890 में शुरू हो गया था और ओपन जो आपकी हुई थी 1897 में ये ओपन हुई थी, इस तरह से कुछ है। और जो इसका कंस्ट्रक्शन है वो 1890 से शुरू हो गया था। बाकी आपका लेनिन जो आपकी लाइब्रेरी है वो आपकी 1862 से संबंधित है। और आपकी बिब्लियोथेक नेशनल जो आपकी कह सकते हैं फ्रांस की जो राष्ट्रीय पुस्तकालय ये जो है, तो इससे संबंधित भी काफ़ी बार जो है प्रश्न पूछते पूछते क्या आते रहे हैं, जो कि ये संबंधित आपका 1461 से। तो इसके अकॉर्डिंग आप इस प्रश्न में केवल ये जो डेटा है वो ही ध्यान रखें, क्योंकि इसमें आई थिंक कोड के अकॉर्डिंग जो आंसर दिया गया है वो थोड़ा सा चेंज है, क्योंकि अगर हम स्थापना वर्ष के अकॉर्डिंग अगर सही क्रम चुनें तो इसमें आप ये देख सकते हैं। बाकी अगर उनसे संबंधित सन वगैरह में कोई क्वेरी हो तो आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। अगला प्रश्न जो है, डिक्शनरी शब्द की व्युत्पत्ति किस भाषा के शब्द डिक्शनेरियम से हुई है? तो आपके लेटिन भाषा के शब्द से हुई है, तो लेटिन भाषा का शब्द है, थर्ड ऑप्शन का राइट आंसर होगा।
अगला प्रश्न है, ऐसा नेटवर्क जिसमें होस्ट कंप्यूटर विभिन्न नोडों पर नियंत्रण करता है जो आगे अन्य नोडों पर नियंत्रण रखते हैं को कहते हैं, तो उसको कहा, क्या कहा जाता है? हायरार्किकल नेटवर्क। तो हायरार्किकल नेटवर्क इसको कहा जाता है। तो जैसे हायरार्की आप समझ सकते हैं, हायरार्की क्या होती है, जिसको हम कह सकते हैं जैसे आपका एलडीसी होता है, एलडीसी के ऊपर जो यूडीसी होता है, फिर उसके ऊपर जो पोस्ट होती है, ये आपका क्या है, हायरार्की होती है इस तरह से, तो उससे आप समझ सकते हैं। नेक्स्ट है इंडेक्स, इंडेक्स ट्रांसलेशन को कौन प्रकाशित करता है? तो प्रकाशित करता है यूनेस्को। अगला है विश्वविद्यालय अनुदान आयोग का विज्ञान सूचना केंद्र कहाँ स्थित है? तो Indian Institute of Science Bangalore में। Indian library science abstract is brought by, तो प्रकाशक कौन है? तो ये आइजलिक है। तो इससे संबंधित पहले भी काफ़ी बार जो है प्रश्न आ चुके हैं। इसकी फुल फॉर्म भी आपको जो है पता होनी चाहिए, उसकी स्थापना जो है कब हुई थी, इसका मुख्यालय कहाँ पर है। तो इसका मुख्यालय अगर आप जानें तो कहाँ पर है इसका, कोलकाता में। और इसकी स्थापना जो है आपका 3 सितंबर जो है 1955 में ये की गई थी। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? Indian Association of Special Libraries Information Centre. अगला प्रश्न है, जेयर के पुराने नाम पर सूचना प्राप्त करने के लिए आप किस स्रोत या स्रोतों से सूचना प्राप्त करेंगे? तो इसमें जो सूचना स्रोत आपके जो दिए गए हैं इनमें से आपको बताना है। तो इसमें करेंगे आप, पहला तो है विश्वकोश जो दिया गया है, एनसाइक्लोपीडिया, और आपका एक कौन सा हो जाएगा इसमें से, तीसरा गजेटियर, तो इसमें हो जाएगा आपका थर्ड ऑप्शन राइट आंसर। अगला प्रश्न है स्कॉपस क्या है? तो स्कॉपस जो है एब्स्ट्रैक्ट्स एंड साइटेशन डेटाबेस जो है आपका स्कॉपस होता है। सेकंड ऑप्शन इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसको आप इंग्लिश में भी देखेंगे तो ज़्यादा आप रिलेट कर पाएंगे, क्योंकि टर्म जो आपकी हिंदी में एग्जैक्टली लिखी हुई है, बाकी कुछ चेंज नहीं है। तो इसमें पॉप्सी किससे संबंधित है? तो ये पॉप्सी जो संबंधित है जी भट्टाचार्य से। रिलेशनल इंडेक्सिंग जो संबंधित है वो है आपका जे ई एल फेराडेन से। अगला आपका सब्जेक्ट इंडेक्सिंग जो संबंधित है ई जे कोर्ट से, प्रेसिस आपका संबंधित है डेरेक ऑस्टिन से। इस तरह से आपका जो मिलाने पर जो कोड बनता है इसमें कौन सा हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन ए में दो, बी में तीन और सी में चार और डी में एक, तो थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इंपीरियल लाइब्रेरी का नाम भारतीय पुस्तकालय किस वर्ष में किया गया? 1948 में। ब्लेज का पूरा नाम क्या है? तो British library automated information service. Index Medicus की आवधिक, आवधिकता क्या है, फ्रीक्वेंसी क्या रहती है इसकी? ये रहती है मंथली या फिर मासिक। अगला प्रश्न जो है, भारत सरकार का कौन सा विभाग सार्वजनिक पुस्तकालयों से संबंधित है? तो आपका संस्कृति विभाग। अगला प्रश्न आपका स्टेटमेंट से संबंधित है। अभिकथन दिया गया है, उपभोक्ता ई जर्नल्स को अधिक मात्रा में प्राप्त कर सकते हैं। तर्क यहाँ पर जो दिया जाता है, दिया गया है, उपभोक्ता ई जर्नल्स के उपयोग से परिचित नहीं है। तो ई जर्नल्स के उपयोग से परिचित नहीं है, ये सरासर गलत है। तो यहाँ पर पहला ही सत्य है और जो आपका रीजन दिया गया है वो गलत है। तो ए सत्य है लेकिन आर असत्य है। उपयोगकर्ता अध्ययनों को निम्नलिखित तीन श्रेणियों में किसने श्रेणीबद्ध किया है? तो जो जो आपके तीन है वो कौन कौन से हो जाए, आपका बिहेवियर स्टडीज, यूज स्टडीज, तीसरा आपका इंफॉर्मेशन फ्लो स्टडीज, तो इनको आप ध्यान रख सकते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका मेंजल। अगला प्रश्न है, तो यहाँ पर ये जो लिस्ट एक दी गई है, लिस्ट दो दी गई है, इनको मिलान करके आपको बताना है कि कौन-कौन सा जो है कोड किससे संबंधित है। बुक्स एंड प्रिंट की हमने कल एक, आ, कल भी इस तरह से एक प्रश्न आया था, तो उसमें भी आपका मैं फिर से इसका जो है नाम लिख देती हूँ। तो यहाँ पर आपने कल एक प्रश्न देखा था, तो उसमें क्या था, बुक्स एंड प्रिंट जो है एक पुस्तक भी है जो कि आपको ओरिजिनली पब्लिश जो की गई थी 1948 में, और इसके जो लेखक हैं, ऑथर हैं, वो आपके रिचर्ड रोजर्स बॉकर जो है, कहें जिनका नाम है। अभी इसमें दी गई है कि आपको इनमें लिस्ट एक को दूसरी से मिलाना है। तो पहला आपका बुक्स एंड प्रिंट जो है वो आपका क्या हो जाएगा, ट्रेड बिब्लियोग्राफी, व्यापारिक ग्रंथ सूची। दूसरा आपका संबंधित, दूसरा जो दिया गया है ऑप्शन वो आपका क्या है, वर्ल्ड ऑफ लर्निंग जो है क्या है आपका डायरेक्टरी, मतलब निर्देशिका जो है आपका वर्ल्ड ऑफ लर्निंग है।
नेक्स्ट आपका जो है kissings of record of world events, तो कि जो कि जुड़ा हुआ है किससे, न्यूज़पेपर डाइजेस्ट से। अगला है ट्रैवल गाइड जो है आपकी फोर्ट्स गाइड टू इंडिया, जो एक तरह की क्या है, ट्रैवल गाइड है। तो इस तरह से जो मिलाने पर जो आपका कोड यहाँ पर जो बनता है वो हो जाएगा आपका फर्स्ट ऑप्शन। अगला प्रश्न है, निम्नांक निम्नलिखित में से इंटरनेट पर बुलेटिन बोर्ड सेवा क्या है? तो आपका है ब्लॉग। डिजिटल पुस्तकालय में निम्नलिखित में से क्या सीमितताएं हैं, लिमिटेशन क्या है इनकी? तो यहाँ पर जो चार चीज़ें दी गई है इनमें से कौन-कौन सी जो है होंगी। तो लिमिटेशन की अगर हम बात करें तो पूर्ण पाठ्य खोज क्या कोई लिमिटेशन हो सकती है? बिल्कुल नहीं। प्रचालन लागत जो आपकी ऑपरेशनल कॉस्ट जो हम बात करें तो आपकी लिमिटेशन में के अंतर्गत आती है। तीसरा आपका जो है राइट मैनेजमेंट भी है आपका, तो इसमें कौन-कौन से ऑप्शन इसके राइट होंगे, वो आपका सेकंड और थर्ड ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर होगा। ये आपकी दोनों लिमिटेशन हम कहें, सीमितताएँ या फिर सीमाएँ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से खोज इंजन के घटक कौन-कौन से हैं सर्च इंजन के? तो ये है आपका पहला आपका स्टप स्पाइडर, फिर आपका सर्च मैकेनिज्म, फिर आपका इंडेक्स। तो इसमें इसका राइट आंसर क्या होगा आपका फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी क्लाउड कंप्यूटिंग की विशेषता नहीं है? तो आपका लिमिटेड एक्सेस जो है आपका क्लाउड कंप्यूटिंग की विशेषता नहीं है, थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, विद्वत्तापूर्ण सूचनाओं हेतु अंतर्राष्ट्रीय रेफरल केंद्र कौन-कौन से हैं? तो आप यहाँ पर जो है नाम यहाँ पर दिए गए हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय रेफरल केंद्र इनमें से कौन-कौन से हैं? तो आपका पहला है डेयर और दूसरा आपका इन्फोटेरा। तो इसमें हो जाएगा इसका राइट आंसर पहला, एक तो पहला इसमें आएगा, एक दूसरा इसमें आ जाएगा। तो इसमें कौन-कौन से ऑप्शन में दिया गया है, ये आपका है थर्ड ऑप्शन में। अगला प्रश्न है, मान मानव विचार के अनुकरण के लिए प्रयुक्त की गई सूचना प्रौद्योगिकी को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस।
अगला प्रश्न है, अभिकथन जो दिया गया है अनुक्रमणिकरण पत्रिका सूचना की पुनर्प्राप्ति करती है जिसमें लेख का संक्षिप्त सार सम्मिलित होता है। तर्क यहाँ पर दिया गया है, तो तर्क जो है ये लेखों की आख्या, लेखक और अन्य ग्रंथ परक विवरण प्रदान करती है। तो पहला आपका जो अनुक्रमणिका पत्रिका को लेकर के है वो गलत है, लेकिन आपका यहाँ पर आर जो दिया गया है वो बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर आपका जो ए है वो आपका फॉल्स हो जाएगा, दूसरा आपका आर जो है यहाँ पर ट्रू हो जाएगा। तो फोर्थ ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न जो है, association of college and research library क्या है? तो ये है अमेरिका पुस्तकालय संघ का एक प्रभाग है। अगला प्रश्न है, अभिकथन है एनसाइक्लोपीडिया सभी प्रकार के संदर्भ स्रोतों की रानी है। तर्क यहाँ पर है एनसाइक्लोपीडिया सूचना के प्रवृत्ति ज्ञान प्रवृत्ति ज्ञात करने के लिए ज़्यादा उपयुक्त है। तो ए सत्य है, लेकिन आपका जो प्रवृत्ति ज्ञात करने के लिए ज़्यादा उपयुक्त कहना इसको गलत है, असत्य हो जाएगा। तो सेकंड ऑप्शन इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी मूल्यवर्धित सेवाएँ जो है, तो इनमें से कौन कौन सी है, तो ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं। तो पहली आपकी संकलन एग्रीगेटर सेवा और दूसरी आपकी शोध रिपोर्ट्स, बाजार सर्वेक्षण रिपोर्ट। तो इसमें हो जाएगा आपका इसका फोर्थ ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर है। तो वैल्यू एडेड इंफॉर्मेशन सर्विसेज जो कौन कौन सी है, पहली और चौथी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से आईएसडीएन की सेवाएँ कौन कौन सी हैं? आईएसडीएन क्या होता है? इंटी इंटीग्रेटेड सर्विसेज डिजिटल नेटवर्क जो है आपका आईएसडीएन की फुल फॉर्म है। इनमें कौन कौन सी इसकी सेवाएँ हैं तो वो बताना है। तो इसमें हो जाएगा आपका जो हम चूज करेंगे, तो पहला आपका टेलीटेक्स्ट, दूसरा, फिर आपका तीसरा है वॉइसमेल, फिर आपका वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। तो इसमें थर्ड ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर होगा सेकंड, थर्ड और फोर्थ। अगला है पुस्तकालय एवं सूचना विज्ञान विश्वकोश के प्रकाशक हैं मार्शल डेकर। विश्वकोश पुस्तकालय में विश्वकोश ग्रंथों की रीढ़ की हड्डी है, यह कथन किसका है? सी एफ विंचेल का। अगला प्रश्न है, bibliography of old book is known as what? तो इसको कहते हैं इनक्यूमाबुला, इनक्यूनाबुला। सेकंड ऑप्शन इसकी टर्म है तो ध्यान रखनी होगी। अगला है संदर्भ ग्रंथों के मूल्यांकन की प्रक्रिया का निर्माण किसने किया? तो ये किया था लुइस सॉर्स ने। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर है।
अगला है सामाजिक विज्ञान उद्धरण अनुक्रमणिका फिलाडेली डेल्फिया का प्रकाशन किस वर्ष में प्रारंभ हुआ? तो उन्नीस सौ तिहत्तर में ये प्रारंभ हुआ। अगला प्रश्न है डेटाबेस विक्रेता जो कि आयुर्विज्ञान के क्षेत्र में पूर्ण विषय वस्तु सामयिक पत्रिका डेटाबेस का अभिगमन जो है प्रदान करता है, तो वो है एडोनिस। इनमें से कौन से तृतीयक स्रोत इलेक्ट्रॉनिक स्वरूप में है? तो वो आपका ओपेक है। अगला प्रश्न है और अंतिम प्रश्न इस टेस्ट का, इंटरनेट सूचना स्रोतों हेतु प्रयुक्त इनमें से कौन सा विशिष्ट एवं स्पष्ट मूल्यांकन मापदंड है? तो वह आपका कॉपीराइट प्रति प्रतिलिपि अधिकार। तो आज के इस टेस्ट में आपके पचास प्रश्न रहे हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि पचास के पचास आप इनमें कर पाएँ, क्योंकि थोड़े से क्वेश्चन आपके कह सकते हैं आपके जो स्टेटमेंट को लेकर के आप अगर प्रश्न नहीं कर पाए हैं तो कोई बात नहीं है, जो जो आपके सिलेबस में थे वो अगर आप कर पाए हैं तो काफ़ी अच्छी बात है, उन पर आप वर्क कर सकते हैं। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। इससे पहले जो डेढ़ सौ प्रश्न किए थे वो काफ़ी ईजी लेवल के थे, आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग ही थे, तो उनको आप ज़रूर से ज़रूर जो है रिवाइज़ करके जाएँ। और तो उसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर ही मिल गया होगा। बाकी जो सीरीज आपकी राजस्थान जीके की, चाहे आपकी आरपीएससी के जीके की चल रही है, उनको भी आप देख सकते हैं। इन प्रश्नों में आ, किसी में भी आपको कोई क्वेरी हो, चाहे आपको सन को लेकर के जो जो आपकी डेट्स या फिर ईयर को लेकर के है, तो आप बता सकते हैं। आ, बाकी जो आपकी ये जो सीरीज है, क्वेश्चन है, आपको मिलते रहते हैं चैनल के माध्यम से। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा एंड शेयर कर दीजिएगा। So thank you for watching.